नमस्कार दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Dear Guruji पर। सो गाइस, जैसा कि आप सब लोग कह रहे थे कि लेखपाल की जो वैकेंसी आने वाली है और मंडी परिषद की आप लोग तैयारी कर ही रहे हो, तो लेखपाल और मंडी परिषद के लिए ये जो स्पेशली मैं करवाने जा रहा हूँ अब उत्तर प्रदेश राजस्व और ग्रामीण जानकारी, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सीरीज़ है। तो बिल्कुल अंत तक इस वीडियो को देखिएगा, या सीरीज़ में जितने भी वीडियो में डालूंगा सबको देखिएगा और सारे नोट्स बनाते चलिएगा। और सारे के सारे आपको पीडीएफ जो है वो मैं आपको टेलीग्राम पर अब लगातार इसके देता रहूँगा। जो ये राजस्व और ग्रामीण जानकारी आपको पता है लेखपाल में अलग से एक इसका सेक्शन ही है ग्रामीण जानकारी का, रूरल डेवलपमेंट का, तो वहाँ से क्वेश्चन तो आना ही आना है, बिल्कुल पक्का है। तो इन वीडियोज़ को आप लोग सेव कर लेना, चलाते रहना, रोज़ देखते रहना, आपको जो भी क्वेश्चन मिलेंगे आपको हर वीडियो में वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। इसके अलावा अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि अगला जब वीडियो आएगा तो नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, तभी तो आप लोग देखोगे। और कुछ क्लासेस मैं लाइव लेता हूँ, मैथ के क्लासेस हो गए और क्या बोलते हैं, इसके अलावा लाइव टेस्ट आपका रोज़ साढ़े सात बजे होता है, वो सारी चीज़ें लाइव होती हैं, तो इसलिए नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचना बहुत ज़रूरी है। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन जो है आपका वो बेल आइकन दबाना मत भूलना। बेल आइकन नहीं दबाओगे तो आपके पास नोटिफिकेशन नहीं जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर है, मिट्टी का स्वास्थ्य परिपत्र के संबंध में क्या सत्य है? तो क्या क्या सत्य है चलिए देख लेते हैं। पहला ऑप्शन कह रहा है यह निःशुल्क प्राप्त होता है, तो बिल्कुल सही है। दूसरा कह रहा है यह अधिक उपज के, यह अधिक उपज के लिए मिट्टी की गुणवत्ता वृद्धि हेतु जानकारी देता है, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। अगला कह रहा है कि यह फसल के आवश्यकता अनुसार उर्वरक की सही मात्रा की जानकारी देता है, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। यानी कि ऑप्शन जो इसका फोर है उपयुक्त सभी, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो पर। तो कह रहा है आपसे निम्न में से कौन सा जरीब का होता है। जरीब के बारे में बोल रहा है, जरीब का हिस्सा होता है बेसिकली। यहाँ पर अगर बात करें जरीब का हिस्सा कौन सा होता है, तो अगर हम बात करें फीता, छल्ला, गट्ठा, तो ये सारे के सारे आपके जरीब के हिस्से होते हैं। कैसे? फीता जो होता है बेसिकली जरीब एक प्रकार का फीता या एक प्रकार का चेन ही होता है। इसमें लोहे या इस्पात से बनी कड़ियाँ एक दूसरे के साथ छल्लों से जुड़ी होती हैं, इसलिए छल्ला भी इसका हिस्सा हो गया। और जरीब में इसके कुल नाप के दसवें अंश के बराबर की माप को हम लोग गट्ठा लगा देते हैं, समझ गए। तो गट्ठा भी इसी का हिस्सा होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो फोर है उपयुक्त सभी, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर कह रहा है एक एकड़ ज़मीन बराबर होता है, एक एकड़ ज़मीन किसके बराबर होता है? तो दोस्तों एक एकड़ जो ज़मीन है वो आपका अड़तालीस सौ चालीस वर्ग गज के भी बराबर होता है, आपका दस वर्ग जरीब के भी बराबर होता है। जी हाँ, एक एकड़ जो होता है वो दस वर्ग जरीब के भी बराबर होता है। इसके अलावा point four zero four seven four six seven hectare के भी बराबर होता है। इसलिए यहाँ पर भी जो ऑप्शन फोर है उपयुक्त सभी, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। एक एक ऑप्शन आपको समझाता चलूँगा जिससे आपका एक भी क्वेश्चन डाउट में ना रहे। क्वेश्चन नंबर आपका फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकार उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिसमें एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है? तो बेसिकली यहाँ पर रोपड़ कृषि इसका सही हो जाएगा। जी हाँ, रोपड़ कृषि क्या होता है, इस कृषि की विशेषता यही होती है कि इसमें कृषि क्षेत्र का जो आकार है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा होता है। इसमें अधिक पूंजी निवेश, उच्च तकनीकी एवं प्रबंध आधार एवं वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया जाता है और यह बेसिकली एक फसली कृषि होती है, समझ गए दोस्तों। और जिसमें एक ही फसल के उत्पादन का संकलन किया जाता है, जैसे चाय, कपास, गन्ना, कॉफ़ी, कोको, ये सारे आपके रोपड़ कृषि के अंतर्गत ही किए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है दोस्तों आपका यहाँ पर, इनमें से कौन सी रबी फसल है? रबी की फसल कौन सी है? तो अगर देखा जाए यहाँ पर जो सरसों है दोस्तों, यहाँ पर सरसों बेसिकली रबी की फसल है, तो यहाँ पर ऑप्शन जो बी है करेक्ट हो जाएगा। रबी की जो फसल होती है वो शीतकालीन फसल होती है, यह अक्टूबर से नवंबर में बोई जाती है और मार्च अप्रैल में काट ली जाती है। और इस ऋतु में जो फसलें वाले उगने वाले जो फसल हैं वो बेसिकली आपके खाद्य फसल हैं। खाद्य फसल में जैसे आपके गेहूँ, जौ, राव, आलू होता है, राई होता है। इसके अलावा दलहन फसलें होती हैं। दलहन फसलों में क्या क्या आता है? मटर आता है, चना आता है, इसके अलावा तिलहन होता है, उसमें आपका सरसों आता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपके यहाँ पर है, इनमें से कौन सी फसल एक फलीदार फसल है? फलीदार फसल की बात कर रहा है तो दोस्तों यहाँ पर अगर देखा जाए तो फलीदार फसलों में अगर यहाँ पर चारों ऑप्शन में देखा जाए तो दाल, मोटे ज्वार, ज्वार है। अच्छा यहाँ पर दो बार आ गया ज्वार, तो यहाँ पर देखा जाए फलीदार फसल आपका दाल है। जी हाँ, दलहनी फसलें जो होती हैं वो बेसिकली फलीदार फसलें होती हैं, समझ गए। तो यहाँ पर ऑप्शन जो फर्स्ट है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आपका सेवन है, भूक्षरण किसके द्वारा रोका जा सकता है? जो भूक्षरण है वो बेसिकली यानी कि मृदा जो क्षरण होता है वो एक भौतिक प्रक्रिया होती है और इसको मृदा और जिसके द्वारा जो मृदा होती है वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंच जाता है। मृदा जल तथा वायु के माध्यम से स्थानांतरित होता है, ये तो आपको पता है। लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो जो भूक्षरण है वो बेसिकली वन रोपण करके, यहाँ पर रोपण होना चाहिए था, वन रोपण के द्वारा रोका जा सकता है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो बी है वन रोपण, ये बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ पर आते हैं तो कह रहा है आपसे निम्नलिखित में से कौन सी मिश्रित खेती की एक प्रमुख विशेषता है? मिश्रित खेती के बारे में बात कर रहा है दोस्तों यहाँ पर। तो यहाँ पर मिश्रित खेती देखिए, पहला कह रहा है नकदी और खाद दोनों फसल की खेती एक साथ, दूसरा कह रहा है दो या दो से अधिक फसलों की को एक एक ही खेत में उगाना, या तीसरा कह रहा है आपसे पशुपालन और उत, फसल उत्पादन एक साथ करना। तो जी हाँ, ये ऑप्शन जो थ्री है ये बिल्कुल करेक्ट है। पशुपालन को और फसल उत्पादन को अगर एक साथ किया जाता है तो वो आपका मिश्रित खेती के अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन जो इसका थ्री है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जैसे जब एक खेत पर फसल उत्पादन के साथ साथ मुर्गी पालन या कुछ और अन्य कृषि आधारित क्रियाएं जैसी आपकी डेयरी फार्मिंग होता है, मधुमक्खी पालन होता है, ये सब किया जाता है तो वो मिश्रित खेती के अंतर्गत आता है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। तो कह रहा है एक एकड़ में कितने वर्ग गज होते हैं? एक एकड़ में कितने वर्ग गज होते हैं दोस्तों? यहाँ पर एक एकड़ में अड़तालीस सौ चालीस वर्ग गज होते हैं। तो इसका ऑप्शन जो ए है, फर्स्ट है, वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन पर। तो अगला क्वेश्चन आपका यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर है भारत में गेहूं की औसत पैदावार क्या है? भारत में गेहूं की जो औसत पैदावार है दोस्तों वो बेसिकली कितनी है? वो यहाँ पर भारत की बात कर रहा है तो यहाँ पर दो ऑप्शन जो डी है 2000 किलोग्राम हेक्टेयर से प्रति हेक्टेयर से अधिक है, तो ऑप्शन जो डी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। गेहूं का उत्पादक प्रमुख राज्य भी अपना आपका ये पंजाब है, उत्तर प्रदेश है, हरियाणा है, बिहार है, मध्य प्रदेश भी है, राजस्थान भी है। इसके अलावा गेहूँ फसल का जो जन्म है वो जन्म स्थान जो है वो भी आपका मध्य एशिया माना जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है आपका, कह रहा है यहाँ पर भारत में सोयाबीन किसानों की मदद के लिए ई चौपाल, जिसे आमतौर पर सोया चौपनाल प्रोग्राम कहा जाता है, किसके द्वारा की गई एक पहल है? तो आपको इसका जवाब देना है। इसका जवाब क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का जो करेक्ट आंसर है वो आपका आईटीसी हो जाएगा। आईटीसी सब आपने सुना होगा क्या होता है बेसिकली। तो भारत में सोयाबीन किसानों की मदद के लिए ई चौपाल, जिसको हम लोग आमतौर पर सोया चौपाल प्रोग्राम कहते हैं, ये आईटीसी की पहल लगाई गई है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो फोर है करेक्ट हो जाएगा। इसका जो उद्देश्य है वो क्या है? कृषि व्यवसाय को विश्व स्तर तक लाना और जिससे फसल की जो पैदावार है वो अधिक हो सके, किसान अपनी कृषि संबंधी परेशानी कृषि वैज्ञानिक को बताकर वैज्ञानिक तरीके से खेती कर सके, इस आईटीसी की ये पहल है। क्वेश्चन नंबर आपका बारह है, धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य कितना है? तो देखिए इसका जवाब आपको, ये आपका पहला होमवर्क है। हर वीडियो में आपको एक से दो होमवर्क मिलेंगे, तो आपको कमेंट करके बताना है धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य इस समय कितना है, लेटेस्ट बताना है और आपको कमेंट करके इसका जवाब देना है। क्वेश्चन नंबर आपका तेरह यहाँ पर है, और सभी कुछ प्रतीक्षा कर सकता है किंतु कृषि या नहीं, कृषि नहीं या उद्गार किसका है? यानी कि बेसिकली ये है कि यहाँ पर ये जो सेंटेंस है और सभी कुछ प्रतीक्षा कर सकता है किंतु कृषि नहीं कर सकता, यह उद्गार जो है, ये कथन जो है किसका है? तो ये कथन जो बेसिकली पंडित जवाहरलाल नेहरू जी का है। तो ऑप्शन इसका जो फर्स्ट है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये बात उन्होंने बंगाल में पड़े अकाल जो नाइनटीन फोर्टी टू फोर्टी थ्री के में पड़ी हुई थी उसके संदर्भ में कहा गया था, क्योंकि उस समय अनाज संकट और भूखमरी बहुत ही ज़्यादा विकराल रूप से फैली हुई थी। क्वेश्चन नंबर आपका चौदह यहाँ पर, केसर के लिए पौधे का कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है? तो केसर के लिए कौन सा भाग उपयोग में लाया जाता है दोस्तों? तो केसर के लिए यहाँ पर जो आपका उसका वर्तिकाग्र वाला भाग है जिसको स्टिग्मा बोलते हैं, तो ऑप्शन जो इसका फोर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये भाग आपका उपयोग में लाया जाता है। केसर के फूल के अंदर पाई जाने वाली जो लंबी पतली धागेनुमा संरचना होती है उसको हम लोग केसर कहते हैं, और यह वर्तिकाग्र जो होता है उसमें पाई जाती है। और केसर लाल या भगवा रंग का होता है। इसका जो उपयोग होता है वो मसाले के रूप में आप लोग करते हैं। और केसर का जो वैज्ञानिक नाम है वो क्या है? क्रॉकस स्टेविसा है, स्टेविक्स है इसको बोल सकते हैं। और इसकी जो खेती है वो सबसे पहले ग्रीस या यूनान में होती थी, उसके बाद यहाँ आमतौर से हर जगह होने लगी। स्टार्ट क्वेश्चन नंबर आपका पंद्रह यहाँ पर, ललित किसकी एक उत्तम किस्म है? ललित जो है वो बेसिकली किसकी उत्तम किस्म है? तो ललित जो है बेसिकली आपका अमरूद की एक उत्तम किस्म है। तो ऑप्शन जो फोर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अमरूद की एक उचित ये उत्तम प्रजाति है जिसकी उत्पादकता है वो बहुत ज़्यादा अधिक है। और ललित अमरूद का रंग जो है लाल आभायुक्त केसरिया पीला होता है।
चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह पर आते हैं। तो कह रहा है आपसे कृषि कार्य में लगे ट्रैक्टर की आवाज़ किस स्तर से अधिक नहीं होनी चाहिए? तो किस स्तर से यहाँ पर कह रहा है अधिक नहीं होनी चाहिए? तो यहाँ पर बेसिकली आपका जो नब्बे डेसिबल है उससे अधिक नहीं होना चाहिए कृषि कार्य के लिए जो ट्रैक्टर होते हैं। तो ऑप्शन जिसका फर्स्ट जो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, जिससे जो ध्वनि प्रदूषण है वो नियंत्रित रहे। आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह पर। तो कह रहा है आपसे सेंट्रीफ्यूगल पंप का पानी निकालने के लिए का प्रयोग हम लोग कम कर, कब करते हैं? तो सेंट्रीफ्यूगल पंप का प्रयोग बेसिकली हम लोग करते हैं जब पानी का जो निकास है वो धीमा हो और स्रोत ज़्यादा हो। तो पानी का निकास मंद और स्रोत ज़्यादा है, तो ऑप्शन जो इसका फोर है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, सेंट्रीफ्यूगल पंप। इसके अलावा आते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पर। तो कह रहा है आपसे यहाँ पर धान में भूसी का प्रतिशत अनुपात कितना होता है, अनुमानतः कितना होना चाहिए, यानी अनुपात नहीं यहाँ पर अनुमानतः होगा। धान में भूसी का प्रतिशत अनुमानतः कितना होना चाहिए? तो जो परसेंटेज है धान में भूसी का वो आपका ट्वेंटी परसेंट लगभग होना चाहिए। तो ऑप्शन जो इसका सी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जी हाँ, धान में भूसी का जो वजन है वो ट्वेंटी परसेंट होता है। पहले भूसी को या तो जला दिया जाता है या बंजर भूमि में फेंक दिया जाता है, समझ गए। आते हैं अगले क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस है, चावल के उन्नत बीज के प्रति हेक्टेयर बीजारोपण दर कितनी होती है? तो चावल के जो उन्नत बीज का जो प्रति हेक्टेयर बीजारोपण की दर है वो बेसिकली आपकी कितनी है, वो फिफ्टीन के जी है। तो ऑप्शन इसका जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बेसिकली धान के उन्नत बीज के जो निम्न प्रकार हैं वो I E T nine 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 four है, पूसा सिक्स सिक्स सेवन है, ए एस डी श्यामला है, बहुत सारे हैं। तो ये सारे चावल के उन्नत किस्म हैं। आते हैं क्वेश्चन नंबर बीस, आखिरी क्वेश्चन पर। तो कह रहा है आपसे यहाँ पर निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय धरती पर सफलता से उगाया जा सकता है? अम्लीय धरती पर कौन सा सफलता से उगाया जा सकता है? तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो आपका जो ट्वेंटी है उसका जो करेक्ट आंसर है वो आपका तरबूज हो जाएगा। जी हाँ, जो तरबूज है वो बेसिकली अम्लीय धरती पर आसानी से उगाया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर जो इसका सी है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, तो I hope आपको यहाँ पर समझ में आया होगा और I hope आपको पसंद आया होगा। तो अगर आप तैयारी करना चाहते हो यूपी ट्रिपल एस सी चकबंदी लेखपाल की या मंडी परिषद की तैयारी कर रहे हो तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मैं अपने चैनल पर लगातार इस तरह के वीडियोस, मैथ के वीडियो और इलाहाबाद हाईकोर्ट के लिए इंग्लिश के वीडियोस, सारे वीडियोस आपको प्रोवाइड लगातार कर रहा हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करने पर आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलने वाला है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। बोलिएगा बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। और काफ़ी लोग कहते हैं कि लेखपाल की भर्ती कब आने वाली है, तो जनवरी के थर्ड वीक में आ जाएगी।